आपके भीतर का जीवन बोल रहा है कि आप जो भी कर रहे हैं वो काफे नहीं हैं, मैं बस उसी सचाई को एक गूंज बना रहा हूँ, सबसे बढ़कर मैं अब ठकने लगा हूँ, तनाव मिटाने वाला और आपके पती या पतनी को सुधारने वाला गुरू बनते बनते, अगर आपका मन आपके शरीर की आदतों से उपर नहीं उड़ता, तो मुझे माफ कीजिए, मैं आपसे बात नहीं कर रहा हूँ, कोई मुझ से पूछ रहा था, सद गुरू आप हमारे साथ इतना कठोर बरताव क्यूं करते हैं, कई गुरू अच्छी बातें बोलते हैं, आप लग करते हैं, ये काफी नहीं है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा, आपके भीतर का जीवन बोल रहा है, कि आप जो भी करते हैं, वो काफी नहीं है, आपके भीतर का जीवन बोल रहा है, आप जो भी कर रहे हैं, वो काफी नहीं है, मैं बस उसी सच्चाई को एक गूंज बना रहा हूँ सबसे बढ़कर मैं अब ठकने लगा हूँ तनाव मिटाने वाला और आपके पती या पतनी को सुधारने वाला गुरू बनते बनते एक योगी का मतलब है कि उसे आपके साथ कुछ ऐसा करना चाहिए जो आपके शारीरिक और मानसिक नाटक से परे हो मैं आपके शारीरिक और मानसिक नाटक का निर्धेशक नहीं हूँ ये दोनों नाटक अच्छे से चलाना आपका काम है है न? आप में जीवन चलाने के लिए परियाप्त गुधिमानी है हाँ या न? परियाप्त गुधिमानी है? सवाल सिर्फ यही है, कि वो आपके लिए काम कर रही है या आपके खिलाफ? जब आपकी बुध्धिमानी आपके खिलाफ काम करती है, तो आपका काम खत्म हाँ, कोई और आपके खिलाफ काम करे, तो उसे मैनेज किया जा सकता है हम? उसे मैनेज किया जा सकता है जब आपकी ही बुद्धिया आपके खिलाफ काम करने लगे तो आपका काम खत्म उस थिती में कोई संभावना नहीं होती तो तरीका क्या है? आदियोगी ने आत्म ग्यान पाने के तीन बुनियादी प्रबंधों की बात की एक तरह के लोगों के साथ जो सब्तरिशी थे जो साथ बहुत ही केंद्रित इनसान थे उन्होंने आत्म ग्यान के विज्ञान की बात की और ये खोज दशकों तक चलती रही इसके लिए आपको एक बहुत तेज बुद्धी और धीरज की जरूरत होगी ताकि आप दशकों तक किसी चीज को थामे रखें ताकि आप बस एक ही दिशा में केंद्रित रहें मन के द्वारा अपने मन को एक ही चीज पर रखना एक समय अवधी तक इसके लिए जबरदस्त शमता चाहिए बुद्धी की शमता ताकि आप किसी चीज पर टिके रहें बिना डगमगाए अपनी भावनाओं को टिकाए रखना थोड़ा आसान है तो जब उन्होंने देखा कि जिस तरह वो सब्तरिशियों को सिखा रहे थे हालां कि शुरू में सभी को लगता है कि वो बुद्धिमान है और आत्मग्यान के विज्ञान की बातें सुनकर उनका मनुरंजन होता है कुछ समय बाद वो टिके नहीं रह पाएंगे क्यूंकि इसके लिए तेज बुद्धि और धीरज दोनों चाहिए जो तेज हैं वो कहीं टिक नहीं पाते वो लोग जो थोड़े मन्ध हैं सिर्फ उन्ही में थोड़ा धीरज है या दुरभाग्य है तेज और हमेशा पूरी तरह धीरज की स्थिती में भी रहने वाले बहुत कम लोग हैं, ज्यादा नहीं है तो उन्होंने अगली संभावना तब देखी जब उनकी पत्नी पारवती आई वो उनके पास जबरदस्थ प्रेम और भक्ती के साथ आई थी तो उनका प्रेम और भक्ती ऐसी थी कि वो उन्हें अपना एक हिस्सा बना पाए और वो शिव का आधा हिस्सा बन गई वास्तव में भारतिय भाशाओं में पत्नी को अरधांगनी कहते हैं मतलब वो वाकई आपका आधा हिस्सा है शायद अंग्रेजी में भी ऐसा एक शब्द है बिटर हाफ, बिटर हाफ, वाटेवर ये हर मामले में अलग होता है तो उन्होंने ये दर्शाया कि सिर्फ भावनाओं से आप वहाँ कैसे पहुँच सकते हैं क्यूंकि जब आपकी भावनाओं किसी से जुड़ जाती हैं तो केंद्रित रहना बहुत आसान होता है जब 18 या 20 की उम्र में आपको किसी से प्रेम हुआ था तो आप उनकी छवी अपने मन से मिटा ही नहीं पाते थे वो हमेशा वहीं रहती थी क्यूंकि जब आपकी भावनाओं किसी से जुड़ जाती हैं तो आपका मन बस वहीं रहता है आप जो भी सोचते हैं आप जो भी करते हैं और आपकी उड़ जाएं भी उसी दिशा में मुड़ जाती हैं क्यूंकि आपकी भावनाएं किसी चीज से जुड़ गई हैं। तो पार्वती ने यही किया। उन्होंने अपनी भावनाएं आदियोगी से इस तरह जोड़ दी कि जो भावनाएं प्रेम के रूप में शुरू हुई, वो भक्ती बन गई। भक्ती का मतलब यह वो गोल है, जिसमें आप धीरे-धीरे घुल जाते हैं, आपका व्यक्तित्व कम से कम होता चला जाता है। तो वो अपने आत्मग्यान तक उस तरह पहुँची, उन्होंने उन अर्थों में परमतत्व को जाना। वहाँ कुछ और भी प्राणी थे, जो उनके अपने थे। वो बिलकुल ऐसे थे, जैसे उन्ही का एक हिस्सा हो, उन्होंने पूछा हमारा क्या, ये सभी लोग तो चमक रहे हैं, हमारा क्या होगा। वो बोले, आप इन सभी चीजों की चिंता मत कीजिए, ये बुद्धिमान मूर्खों के लिए है, वो भावनाओं से भरे मूर्खों के लिए है, आप इन चीजों की चिंता मत कीजिए, आप बस यहीं रहिए, आप वैसे भी मेरे हिस्से हैं, आपके लिए कुछ करने की क्या जरूत है. आत्मग्यान और ग्यान की चिनता मत कीजे, आप बस यही रहे, क्यूंकि आप खुद को एक अलग व्यक्ति ही नहीं समझते, इसलिए आपको कुछ करने के जरूत नहीं है, बस यही रहे, यही सब कुछ है. तो इन सिर्फ स्कूल में विज्ञान पड़ा है पर आज दुनिया में हर कोई सोचता है वो विज्ञानिक है तो अगर आपको इस बुद्धी को ऐसा बनाना है कि वो लंबे समय तक इस तरह रह सके तो ये बहुत बढ़िया है इसके लिए बहुत काम करना पड़ेगा भावनाओं में ज्यादा शमताएं हैं आपकी बुद्धी की तुलना में चाहे आप पुरुष है या स्तरी या आपके लिए सच है इस पर ध्यान दीजे हो सकता है आपका प्रेम इतना केंद्रित ना हो पर कम से कम आपका क्रोध केंद्रित है वो भी एक भावना है अगर आपका मन आपके शरीर की आदतों से उपर नहीं उड़ता तो मुझे माफ कीजे मैं आपसे बात नहीं कर रहा अगर आप ये नहीं जानते कि अपने मन को अपने शरीर की आदतों से उपर कैसे ले जाएं अगर आप उनसे उपर नहीं उड़ते तो आप से उंची चीजों की बातें करने का क्या फाइदा है आप अपने जीवन की इच्छाओं के अनुसार नहीं चल रहे आप बस शरीर के तौर तरीकों से संतोष्ट है बस यही है क्या ये गलत है? बिलकुल नहीं ये बस सीमित है क्या सीमित होना गलत है? बिलकुल नहीं लेकिन अगर ये मेरे साथ हो तो मैं ऐसे अपने जीवन के खिलाफ एक अपराद मानूंगा लेकिन अलग-अलग लोगों के अलग-अलग माप्तंड होते है ये बिलकुल ठीक है बस यही है कि उंची चीजों की बाते मत कीजिए जब आप ये चाहते हैं ये आपके समय की बरबादी है और मेरे समय की भी कुछ शारीरिक चीजों ने लोगों के मन में इतना बड़ा रूप ले लिया है कि आपको बस उसे थोड़ी सी ज्यादा जागरुगता के साथ देखना होगा क्या आप में इन चीजों से परे जाने की बुध्धी नहीं है आप में है मेरा विश्वास कीजी बस ये ही है कि आपकी बुध्धी इतनी चीजों से बंध गई है कि ये सीधा नहीं सोच पा रही है क्योंकि छोटी शारीरिक और मानसिक जरूरतों को आपने इतना ज्यादा सजा दिया है इतना ज्यादा श्रिंगार किया है कि आप आरपार नहीं देख पा रहे हैं कि ये क्या है ये बहुत सरल प्रक्रिया है भूक और कामुक्ता की शारीरिक जरूरत हैं बहुत ही सरल चीज़े हैं अगर आप उनके असली रूप को देखें तो बहुत आसानी से आप इनके परे देख सकते हैं शरीर और मन ये साधन आपको इसलिए दिये गए हैं ताकि आप जी सकें ना कि इसलिए कि आप इन दो साधनों के गोलाम बन जाएं आपका काम इन पर महारत हासिल करना है